वर्तिका सिन्हा तो फेट्स आज के इस वीडियो में आप लोग के लिए एक ऐसा मैजिकल ड्रिक को यूज करने के बाद आप सिर्फ वन मन्त से पीना है दिन में दो टाइक टाइम आप प्योंगे करने में आपके लीए अपने में अपस बनाने में इसमें बनाने से नहीं है और मन के लिए अब हुच कर सकते हो मौर्निग और नाइट में आप बेटाइम होता पर देखना कि क्या मैजिक होता है आपके साथ आपका वेड ब्लोस इतना अच्छा होता है कि तरी चलते हैं वीडियो की तरफ मैं दिखाती हूं पॉन सा ड्रिंक है जो मैं बनाने वाली हूं जो कि आप बनाके उसे स्टूर कर सकते हूं वन मन्त के लिए भी ऐसा आपको रहां इसके लिए जो माद जो ड्रिंक मैं बना रही हूं उसके लिए हमें कुछ ऐसी किजन के समान चाहिए इसके लिए मैंने लिया है सौफ और सारी क्वांटिटी एकॉल आपको रखना है 200 लिया मैंने 200 ग्राम में मेती लिया मैंने और 200 ग्राम भी मैंने इसमें जीरा का यह पाइट लिया है 200 ग्राम का है यह और मैंने जवाइन भी मैंने 200 ग्राम लिया है यह 100 ग्राम के पैकेट है मैंने यह से दो पैकेट लिया है और इसमें मैं एड करूंगे सॉट तो इसमें मैं 50 ग्राम सॉट डालूंगे सॉट जो होता है। जो जिंजर का पाउडर ही है और बहुत जादा गरम होता है तो हम इसमें से 50 ग्राम भी एड करेंगे से सबसे पहले एक बड़ा सा बरतन लेंगे इस तरीके से और इसमें सारे पैकेट को हम एक साऱ डाल के सब को मिक्स कर देंगे तो इस तरीके से मैंने इसमें सब कुछ टाल दिया है एक साथ एक बड़े से बड़तर में डाल कर इसको मिक्स कर देंगे और अब इसको हम अतना गैस पर एक कडाही चड़ाएंगे और कडाही जब अच्छे से गरम हो जाएगा तो फिर कडाही के अंदर हम यह सारे जो मिक्स करके रखा है इनको मैं इसमें डाल के और अच्छे से बून लूँगी लाइट ब्राउन कलर तक में मैं बून लूँगी तो इस तरीके से अब मैं इसे चलाती रहूंगी और कंटिन्यू हमें इसे चलाते रहना है ताकि यह नीचे से जलना जाए तो इस तरीके से इसे चलाते हुए मैं 5-7 मिनट तक ऐसे ही जब हम इसे तो अगर फूल प्लेम पर भी रखते हैं तो हम इसे 5-7 मिनट में यह बहुत अच्छा से लाइट ब्राउन हो जाएगा तो इस तक तरीके से कंटिन्यूस हमें इसे चलाते हुए और ब्राउन कर लेना है तो आप यह देख सकते हैं अब यह ब्राउन हो चुका है इस तरीके से हमें इसे बहुत अच्छे से यह लाइट ब्राउन हो गया है और अब मैं इसे वापी से एक बड़े बरतन में खुले बरतन में इसे डालके और ठंडा कर लूँगी तो मैंने कडाही में से इसे पलट दिया है एक बड़े से बरतन में और अब मैं इसे थंडा करने के लिए 5-10 minutes रखूंगी उसके बाद मैं इसे मिक्सी में ग्रैंड कर दूँगी बिल्कुल बारिक ग्रैंड करना है हमें तो अब यह ठंडा हो चुका है तो अब मैं इसे जार में डालूँगी और इसे फिर एक बहुत अच्छह इसका फाइन पाउडर बना लूँगी मैं तो इस तरीके से मैंने इसका एक पाउडर बना लिया है यह थोड़ा सा मुझे अभी और मोटा सा लग रहा है तो हम इसे एक बार और मैं इसे चलाओंगी और बिल्कुल पाइन पाउडर बना लूँगे इसका तो मैंने इसका बिल्कुल पाइन पाउडर बना लिया है इस तरीके से अगर आप बहुत ज्यादा इसे आपको लगता है नहीं हो पार यह बारीक तो आप इसे चलनी से चान भी सकते हैं और वापिस से मैंने इसे बड़े से बरतन में लिया है और जो मैंने सॉट का पैकेट आ मैंने आपको बता रही थी मैजिकल ट्रिंक है वेट लॉस के लिए तो यह बनके रेडी हो चुका है बस हमें से आप करना है तो इसे हम एयर टाइट जार में स्टोर करके रख लेंगे और यह वन मन तक आप इसली रख सकते हो और मैंने इसलिए इतनी जादी क्वांटिटी चाहते हो जाए तो आपके लिए तो क्र मेंस कर पाऊए वहिक दूबका इसलिए अपनीओ दूच्वाद च। दे टीज़ें, इसमें आप नहीं ठाओं Jesus करने ते टारिके से आप इसमें आप लेमन एड करेंगे मर प्मय करेंगे ग्लील हो गुरें आप च्पून ही आप से घिकर एंगे ग्लील प्वसरीधाओन चौ्परों आप चल्बेज़ हम नीस करें तुक्त करेंगे Department डालेंगे टो इसके बाद इसको जब अच्छे से mix कर लेंगे तो आप इस पर लिट लगा देंगे और इसा कलिव पानिद के बाद के बाद इसका लिड़ हटाऊँगे और इसे आप कंस्यूम करसे पीलोगे इक बाह देखिए फाइस मिनेट के बात भी कितना गरम है अभी तक पानी तो इस तरीके से ही आपको करके और सिप सिप करके आपको इसे पी लेना है और ये एक बहुत ही हेल्डी और बहुत ही अच्छा ड्रिंक पनके रेडी हो चुका है आपके लिए